मैं जहां कहीं भी दूसरे प्रदेश के लोगों से बात करता हूँ, सभी अचम्मित होते हैं, और महोदे ये एतिहासिक कदम था, जब पाँच हजार से अधिक मध्य विद्यालियों का हम लोगों ने उच्छ माध्यमिक विद्याले में सीधे उत्क्रमन कर दिया, ये एक एति दियासिक कदम था, और आज हम दावे के साथ कर सकते हैं, कि आज बिहार प्रदेश के हर पंचायत में एक प्लस्टू विद्याले कारी रत है, और गाउं में शुदूल दिहात में रहने वाले गरीव घर के भी बच्चे-बच्चियां उन प्लस्टू विद्यालियों में प करते हैं कि यह सारे 5000 से अधिक जो प्लस्टू विद्यालियों का हम लोगों ने उत्रमन किया है वहाँ अभी भवन का भाव है वहाँ अभी सिख्षकों की कमी है यह हम सुईकारते हैं लेकिन हमने मुकंमल कारी योजना बना ली है और आने वाले समय में हम बहुत जद पूरा क करना चाहते हैं मौदय जैशा कि अभी हमने कहा कि माध्यमिक उच्छे माध्यमिक विद्यालियों में तीस हजार सिक्षकों की निवक्ति की प्रत्रिया हम लोग लगभग पूरी कर चुके थे चार-पांच दिनों में हम लोग निवक्ति पत्र देने जा रहे थे इसी बीच नियाले का हस्तक्षे पाया एक सत्रह उनीस बैच के लोगों को उसमें शामिल कराने का मामला था हमने कहा कि हम उनको सामिल कड़ा लेंगे अगली बार में अगले चरन में अगर किनी की ओम्र सीमा पार हो रही होगी तो उनको वह भी हम चांत कर देगें लेकिन हमें निवक् में सिक्षकों की कमी से पढ़ाई बाधी थोड़ ही है इधर हमारे योग अभ्यर्थी बेरोजगार खूम रहे हैं ये इस्थिती सरकार के लिए बहुत दुखदाई इस्थिती है हमने नयायाले से प्राथना की हमने कहा कि हमको आप इजाजत दीजिए हम नियुक्ति कर लेते हैं आगे जिनको भी आप कहिएगा हम लोग इजाजत देगे महोदे लेकिन नहीं इजाजत में तो हम लोगों को अपना मतलब सेडियूल रिवाइच करना पड़ा उसको आगे बढ़ाना पड़ा लेकिन महोदे हम लोगों ने भी तुनत तच्छल उसको फिर से पुनरिख् either road उल्य माह के खत्म होते हम लोग ये तीस हजार सिक्षकों की नियुक्ति सोच लीजीए पांच हजार विद्याले है तीस हजार हम नियुक्तियां करेंगे जिसमें मादमिक और उच्छ मादमिक दोनों के हैं लागवग उनीस हजार और ग्यार हजार लागवग 5 छे और सतन सिक्षट हम सभी विद्यालियों में उपलब्द कराएंगे और बहुत है जहां तक भवनों की कमी है हमें बताते हुए अपार प्रसनता हो रही है कि ये मुख्य मंत्री जी का जिसको करते हैं ड्रीव प्रोजेक्ट है हर पंचायत में प्लस तू भी द्याले हुँ इसमें भवनों की दिक्तत नहीं हो इसलिए मुख्य मंत्री जी का असपस्ट निदेश आया कि भाई चाहे इसमें जो राशी लगे किसको प्राथमिक्ता से आईए और आज मुझे बताते हुए प्रखनता हो रही है कि लगभग सारे साथ हजार करोर की योजना सिर्फ उत्क्रमिक उच्छ विद्याले में जहां पर भवनों की कमी है वो दो साल के अंदर हम लोग सभी विद्यालियों में जो भवी कमन की हो रही है तो वो हम अब बताईए कि हम सिक्षा को प्लंद कड़ा देंगे भवन बना देंगे अब सोचिए जब हमारे गाउं की बेटियों को पढ़ने के लिए कहीं दूर जाना नहीं पड़ेगा अब अपने ही गाउं में अपने ही पंचायत में वो प्लस तू तक महुत याद होगा हम आप जब पर्दे थे तो उसको प्री इनवर्सिटी कर्ते थे जो एक तरह से वो इनवर्सिटी का पार्ट होता थे जो आजकर 12 करते हैं तो यह आधे मतलर शुरुवार्दी कॉलेज अर्थर की पढ़ाई अब गाउं में होने जा रही है हर पंचायत में होने जा रही है बहुत ह किसी तरीके से जो हमारे सारेरिक सिक्षक थे वो भी बहुत दिन से परशान हो रहे थे हमने उनकी पात्रता परिख्षा काफी पहले ले ली थी और वो उसमें उत्तिर्न होके बैठे थे फिर उसमें भी कुछ नियायले के तरफ से बाधाएं आ गई थी लेकिन उसको हम लोगो ने दूड कर दिया है तेरासी सो च्यासी मतलब आथ हजार तीस सो च्यासि पत सारेरिकस सिंशा अनुदेसकों के हम लोगोंने स्विक्रित कर दिये हैं और हर मढ़ मिं द्याले में एक एक सारेरिकस अनुदे사क हम लोग नियुक्त करने जा उसकी प्रक्रिया प्राडम्ब हो गई है और लगभग 13,000 से अधिक न्यूक्त भी हो गए है पाकी की न्यूक्ती की प्रक्रिया चल लए है और महुत बहुत सारे लोग हमसे भी मिलते रहते हैं उनकों भी हमने कहा है कि भाई जो अगर कम पढ़ता है क्योंकि अभी लगभग जो 8000 से अधिक रिक्तियाने और जो इन लोगों की पात्रता परिच्छा हुई थी उसमें ये लोग लगबर सारे 3000 ही उत्तिर नहों पाए थी तो 5000 से अधिक वेकेश्या रहेगे तो हम ने बिहार विज्याले परिच्छा समिती से बात किया और हमारे पास योग की अभ्यर्थी नहीं होगे तो हम लोग जल्द ही उनके लिए जो हमारे चात्र अभी प्रतिक्षा रहत हैं हम उनकों बताना चाहते हैं कि हम उनके लिए सिख रही पात्रता प्रतिक्षा भी आयो जिनते रहें और लगबग 5,000 वेकेंसी है जितने हम समाजते हैं कि हमारे प्रदेश में सारेरिक सच्छा के प्रसिक्षन प्राप्त किये योग अवियरती होगे उनकी लिए हम लोग तुड़त बेवस्था करने जा रहे हैं इसकी अलावा लुगों ने हर छेतर में काम किया अवियरती हुआ आज महाचे मजे बताते हुए प्रसन्हता हो रही है कि इस प्रदेश के हर प्रमंडल में एक विश्विध्याल है हर जिले में फेजी की पढ़ाई प्रारंब करने की योजना बज छुकी है हर जिले में और हर अनुमंदल में कम से कम एक डिगरी महाविद्याल है जो हमारे बहुत सारे ठाथी यहां पर प्रश्ण भी करते रहते हैं यह हम लोगों ने वहां वो हर अनुमंदल में जो 101 अनुमंदल है हमारे हम सब में कम से कम एक डिगरी महाविद्याल है जहां नहीं है लगबर 18 चिनित हुए थे उसमें से 7-8 9 में तो हो गया है कुछ जगवो में चिनित हो गई है हम लोग उसकी भी विवस्था कर रहे है कि हमने मदर्सों के संबंद में जो मदर्सा है 1981 में बना बहुत है 1981 में बना लेकिन उस एक्ट में जो प्रावधान था कि इसके क्रियानन के लिए नियमावली बनाई जाएगी वो आज तक नहीं बना था महद है एक तालिस वर्स के बाद ये स्रे नितिश कुमार की सरकार को जाता है कि हम लोगों ने वो संदर्व में तीन नियमावली बनाई है जिसको कैविनेट की मन्जूरी मिल गई है और आज महद है आज ही आज ही आप ही की इजादत से आपने तीनों नियमावलीयों की प्रती हमारे माध्यम से सदन के बेज़ पर यहां रखवाया है वो सारे सदर्शों को मिल जाएगा उसको देख लीजिए महुत तरह के भ्रव पहलाए जा रहे है हमने सार्वजनिक रूप से सभी मदर्शाथ से जुड़े संगठलों या अल्प संखित सवदाय के लोगों से हमने खुला मंत्रल दिया है कि इसमें जहां कहीं आपको कोई दिकत मसूस हो क्योंकि हमने किसी का अधिकार लिया नहीं है हमने उनके अधिकार को केवल पूरी तरीके से सूब विवस्थित कर दिया है स्ट्रक्षेट कर दिया है जिससे कि उन मदर्शों का संचालन सूब विवस्थित हो और उसमें अधिक से अधिक योग सिक्षक ड्यूक्त हो